जय श्री कृष्ण। प्रिय दर्शकों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ 16 मई 2022 को लगने वाले Chandra grahan के बारे में, जो बहुत सारी भ्रांति आपकी दूर कर देगा, क्योंकि YouTube पर बहुत सारी ऐसी वीडियो मिल जाएंगी आपको जिसमें लिखा होगा Chandra grahan इतने बजे से प्रारंभ होगा, इतने बजे तक समाप्त होगा, इन राशि वालों के लिए शुभ है, इन राशि वालों के लिए अशुभ है। लेकिन मैं आपको शास्त्र संवत जो पंचांग में लिखा है, पंचांग की फ़ोटो भी डिस्प्ले पर डाल दूंगा ताकि आप उसको अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं, आपकी सारी भ्रांतियां दूर हो जाएगी। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। पहले लाइक कर दीजिए, कमेंट बॉक्स में कोई भी जिज्ञासा हो आप लिख सकते हैं, मैं ज़रूर आपका समाधान करूंगा। और हमारे इस यूट्यूब चैनल कर्मकांड सीखे को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस यूट्यूब चैनल पर आपको ऐसे ही शास्त्र विधि की बातें, शास्त्र संवत बातें और कर्मकांड मंत्र पूजा स्तोत्र सीखने को समय समय पर मिलते रहते हैं। मेरे हाथ में निर्णय सागर पंचांग है, जो कि बहुत ही सब जगह प्रचलित है, और इसके पेज नंबर 24 पर सब विवरण लिखा हुआ है। इस पर लिखा हुआ है खग्रास Chandra grahan 16 मई 2022 को वैशाख शुक्ल पक्ष पूर्णिमा सोमवार को खग्रास Chandra grahan होगा। इस ग्रहण का भारतीय समय से विरल छाया प्रवेश प्रातः सात बजकर के दो मिनट से होगा और ग्रहण स्पर्श सात बजकर के अट्ठावन मिनट पर और सम्मिलन प्रातः आठ बजकर के उनसठ मिनट तक और इसका मध्य होगा नौ बजकर बयालीस मिनट और इसका मोक्ष होगा दस बजकर के चौबीस मिनट तक। मोक्ष इसका होगा ग्यारह बजकर के पच्चीस मिनट तक और विरल छाया से निर्गम दिवा बारह बजकर के इक्कीस बजे तक होगा। भारत में ग्रहण के स्पर्श और मोक्ष के समय दिन रहेगा, इससे यह ग्रहण भी भारत में दृश्य नहीं होगा। अपितु इस ग्रहण हेतु वेद, सूतक, स्नान, दान, पुण्य, कर्म, यम, नियम एवं जप अनुष्ठान हेतु मान्यता नहीं होगी। यह ग्रहण सिर्फ विदेशों में ही दृश्यमान्य होगा। इससे ये सिद्ध होता है कि भारत में इस ग्रहण से कोई लेना देना नहीं है। ये ग्रहण तो होगा लेकिन भारत में इसका कोई नियम सूतक इत्यादि नहीं है। ये तो रहा निर्णय सागर पंचांग का। अब हमारे वृंदावन के अंदर व्रजभूमि पंचांग है, उसकी मैं बात आपको बताता हूँ। व्रजभूमि पंचांग में लिखा, स्पष्ट लिखा हुआ है, विदेशों में खग्रास Chandra grahan तारीख 16 मई 2022 को वैशाख शुक्ल पूर्णिमा सोमवार को प्रातः सात बजकर के अठावन मिनट से ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट तक Chandra grahan होगा। प्रातः आठ बजकर के उनसठ मिनट से दस बजकर चौबीस मिनट तक खग्रास रूप में विदेशों में दिखाई देगा। इस ग्रहण को पश्चिम यूरोप, मध्य पूर्वी अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका के अर्जेंटीना, Bolivia, Chile, Peru, Brazil, Antarctica, बहुत सारे देशों के नाम लिखा है, इसको पढ़ने को फ़ायदा नहीं है, आप पढ़ सकते हैं। और आदि से देखा जा सका, इन देशों में देखा जा सका। अंतिम में लिखा नोट, भारत में यह ग्रहण किसी भी स्थान में दिखाई नहीं देगा, अतः इसके किसी भी प्रकार से सूतक पातक दोष मान्य नहीं होंगे। इसलिए प्रिय दर्शकों, भ्रांतियों से दूर रहें। और कोई ग्रहण ग्रहण तो है लेकिन भारत में इस ग्रहण का कोई लेना देना नहीं है। आप निश्चित होकर के अपने पूजा पाठ इत्यादि करें, समय पर स्नान करें, भगवान का भजन करें और सभी भ्रांतियों से दूर रहें। इसके अलावा आपके मन में कोई शंका हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, मैं ज़रूर उसका समाधान करूँगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।